से हम HTML स्टार्ट करने वाले हैं। HTML एक Hypertext Markup Language है। HTML का यूज़ करके आप Website और web pages design कर सकते हो, या फिर अगर आपको जॉब चाहिए होगा तो आप एक एज अ वेब डिज़ाइनर भी आ, काम कर सकते हो। तो HTML कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है। HTML का यूज़ करके आप ओनली फ्रंट एंड डिज़ाइन कर सकते हो। तो HTML का कोड करने के लिए आप कुछ एडिटर्स का यूज़ कर सकते हो, जैसे कि वी एस कोड हो गया जो माइक्रोसॉफ्ट का है, ये मोस्ट पॉपुलर है। सेकंड, आप नोटपैड प्लस प्लस को भी यूज़ कर सकते हो, या फिर आप एटम या सबलाइम जैसे एडिटर्स को भी यूज़ कर सकते हो। और जब भी आप कोई HTML का कोड करते हो तो उसको आपको डॉट HTML extension में ही सेव करना होता है। अगर आप उसको किसी और एक्सटेंशन में सेव करोगे तो आपका जो कोड होगा वो रन नहीं होगा ब्राउज़र पे। अगर HTML की हिस्ट्री की बात करोगे तो फर्स्ट जो इसका वर्जन आया था वो 1991 में आया था, और अभी जो लेटेस्ट चल रहा है वो 2014 में इसका आया था HTML5। तो हम इसी को कंटिन्यू करने वाले हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि HTML कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है, ये ओनली फ्रंट एंड के लिए यूज़ करते हैं। अगर आपको Website में बैक एंड यूज़ करना है, जैसे कि लॉगिन हो गया, रजिस्ट्रेशन हो गया, सर्चिंग हो गया, तो उसके लिए आप PHP या PHP का जो फ्रेमवर्क्स आते हैं लारावेल या और भी है उसका यूज़ कर सकते हो, या फिर आप पाइथन का भी यूज़ कर सकते हो, या पाइथन का जो फ्रेमवर्क है डिजांगो उसका भी आप यूज़ कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे आपको सर्च करके दिखा देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे HTML सर्च करता हूँ अपने Website में, तो यहाँ पे मुझे रिजल्ट शो हो रहे हैं। तो ये सब हो रहा है बैक एंड से। जो जो डाटा यहाँ पे मुझे आ रहा है वो मेरे MySQL से आ रहा है, मेरा जो डाटाबेस है वहाँ से आ रहा है। तो इसके लिए आपको बैक एंड सीखना होगा। तो आगे हम PHP Laravel को स्टार्ट करेंगे, जब हमारे सब फ्रंट एंड हो जाएगा तो आप उसको भी ज्वाइन करके सीख सकते हो।